So this is Sunil और स्वागत है आप सभी का Genron Tech पे। आज हम बात करने वाले हैं Android tv के बारे में और कौन सी Android tv आपको परचेस करनी चाहिए अंडर 15,000, वो सब कुछ आज जानेंगे। Android tv बहुत ही ज़रूरी इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई आज के डेली लाइफ में, because हर कोई मोबाइल फ़ोन पे घुसा हुआ है, बट अगर बड़ी स्क्रीन पे कोई मूवी एंजॉय करना चाहता है तो Android tv से बेस्ट और कुछ भी नहीं है। यहाँ पर आजकल लोग कुछ हैक्स करके भी अपने tv पे बिना केबल कनेक्शन के जो चैनल्स है, कलर्स, स्टार, ये सब देख लेते हैं। इनफैक्ट मेरे tv पर, मेरे पास भी Android tv है, मैं भी अपने tv पर हैक्स के ज़रिए से सारे चैनल्स देखता हूँ बिना उसके पैसे दिए। मज़ेदार चीज़ है, आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वैसे इसका वीडियो मैं नहीं बनाता हूँ, सपोर्ट भी नहीं करता हूँ, बट आप ऑनलाइन पे ये सब चीज़ें रीड करके या फिर यूट्यूब वीडियोस देख के आप ये सब कर सकते हैं, मतलब लाइव tv देख सकते हैं। इनफैक्ट ऐसा हो गया है कि आजकल नेटफ्लिक्स के वीडियोस, अमेजॉन प्राइम के वीडियोस, ये सारे वीडियोस भी अवेलेबल है फ्री में हैक्स के ज़रिए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं top five best Android TV under 15,000 और जहां पर आप कोई भी ओटीटी एप्लीकेशन इंस्टॉल करके बढ़िया सी मूवीज़ एंड सीरीज़ को एंजॉय कर सकते हैं, सीरियल्स को भी एंजॉय कर सकते हैं। तो सबसे पहली जो tv है ये है वी डब्ल्यू की, ये एक लोकल ब्रांड है। In fact I don't know ये ब्रांड कहाँ से आया, कैसे आया, बट यहाँ पर है कि बहुत से लोगों ने ये tv परचेज आउट की है। पंद्रह हज़ार की कीमत में आपको ज़्यादातर सिर्फ बत्तीस इंच की मिलेगी, उससे ज़्यादा इंच की नहीं मिल सकती। तो बत्तीस इंच की ये tv है, it's a smart LED TV और एच डी रेडी है। फुल एच डी तो नहीं मिलेगा आपको इस प्राइस रेंज में, ये एक हाफ एच डी tv है। रेजोल्यूशन आप देख सकते हैं it is one three six six by seven six eight और यहाँ पर आपको सिक्सटी हर्ट्ज़ का जो है रिफ्रेश रेट जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा। ट्वेंटी what का आउटपुट है, मतलब ये यहाँ पर एक बेस्ट चीज़ है। अगर आप tv पे गाना सुनने के शौकीन हैं तो 20 वाट का लाउड एंड क्लियर स्पीकर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जहाँ पे आप बढ़िया से म्यूजिक को एंजॉय कर सकते हैं लाउडली सुनते हुए। तो this is the basic specification. अब यहाँ पर बात करें इसके डिस्प्ले की और इसके यूज़र रिव्यू की, तो सबसे नीचे चलेंगे और यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ इसकी डिस्प्ले क्वालिटी। अब यहाँ पर मैंने जो भी ये सारी चीज़ें शॉर्टलिस्ट की है, ये यूज़र बेस्ड रिव्यू के हिसाब से शॉर्टलिस्ट की है, ना कि मैंने इसे फिजिकली टेस्ट किया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं the model look like this, बहुत ही बेसिक सा है। डिस्प्ले पैनल की बात करें तो जितने भी अभी तक मैंने टोटल फाइव रेंज लिए है उसमें से ये डिस्प्ले पैनल सबसे बेहतरीन नहीं है, because ये वीडियो या फोटो के अंदर ही आप देख पाएंगे अच्छी तरह से। So this is twenty, this is thirty two inch TV और display quality is very okay okay, इतनी मज़ेदार, इतना बढ़िया नज़र नहीं आएगा, थोड़ा फेड आउट भी हो जाता है जब ज़्यादा एनिमेशन या फिर ज़्यादा मूवमेंट कैरेक्टर्स के या इसके दिखाई देते हैं।
अब देख सकते हैं टीवी का जो क्वालिटी है किस तरह से आपकी स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। नीचे आपको जो है वो दो स्टैंड मिल जाती है, सो जहाँ पे आप अपने पेन ड्राइव को भी प्लग करके आप अपने वीडियोस के सबको एक्सेस कर सकते हैं। अब नेगेटिव रिव्यूज़ भी यहाँ पर दिया है, जैसे किसी ने कहा ये it's a third class product, don't buy. तो एक भाई साहब को यहाँ पे तकलीफ आ गई because ये एक लाइन आ गई है, आप देख सकते हैं टीवी के बीच में एक लाइन जो है वो आ रही है, इसलिए उसको थर्ड क्लास लग रहा है। I dislike the wall mount fitting, rest is to the mark and value for money. तो ये भाई साहब को अच्छी लगी है। Best TV and best LED panel, but इससे भी अच्छा एलईडी पैनल वाला एक टीवी है, वो मैं आपको बताऊंगा। प्राइसिंग की बात करें इस टीवी की, ज़्यादा प्राइसिंग है तेरह हज़ार रुपये। मेरे हिसाब से इसे आप बाय आउट ना करें because इससे भी बढ़िया, इससे भी सस्ती टीवी आगे हम देखने वाले हैं। बढ़ते हैं अगली टीवी की तरफ। ये है मार्क्यू का ब्रांड जो है फ्लिपकार्ट की तरफ से। अब जब भी आप कोई ब्रांड सेलेक्ट करें, बहुत ज़रूरी है कि खरीद तो लिया है, पीछे से वो ब्रांड आपके लिए क्या दे रहा है, क्या सर्विस है उसकी। नॉर्मली मैंने देखा है ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट्स मेरे पास भी आते हैं, ख़राब हो जाते हैं, बट जब मैं जब बारी आती है कि उस प्रोडक्ट को रिपेयर करानी है या फिर उस प्रोडक्ट का रिप्लेसमेंट चाहिए, तो कंपनीज कहती है कि हमारे पास वो प्रोडक्ट फ़िलहाल के लिए अवेलेबल नहीं है, तो आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे वी डब्ल्यू टी वी के बारे में मुझे कोई आइडिया नहीं है कि इसके सर्विस सेंटर्स का अवेलेबल, बट मार्क्यू जो है ये एक फ्लिपकार्ट का ब्रांड है, इसके सारे एम्प्लॉयज़ अवेलेबल है, ईजिली ये रिप्लेसेबल भी आपके लिए हो जाएगा। तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा ब्रांड है मार्क्यू जो फ्लिपकार्ट की तरफ से ओन किया गया है। Now this is a 32 inch की स्मार्ट एलईडी टीवी। इसमें भी आपको हाफ एच डी स्क्रीन मिल जाती है, बीस वाट का स्पीकर, तो इसका स्पीकर भी बढ़िया है, 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। प्राइसिंग की बात करें, ये सिर्फ साढ़े दस हज़ार की टीवी है, तो अगर आप वी डब्ल्यू की टीवी सोच रहे थे तो मेरे हिसाब से आप ये वाली टीवी ले सकते हैं, सिर्फ साढ़े दस हज़ार रुपये आपको कीमत चुकानी पड़ेगी। अब यहाँ पे एंड्रॉयड की बात करें, इसके अंदर आपको प्रोसेसर मिल जाता है मीडिया टेक का quad core processor, one GB का रैम और एट जी बी का इंटरनल स्टोरेज। तो यहाँ पे बेस्ट कॉन्फ़िगरेशन है इस बढ़िया सी टीवी का। यहाँ पर सबसे नीचे चले इसके डिस्प्ले की बात करें तो इसका डिस्प्ले मुझे इतना बेहतरीन नहीं लगा है as compare to the other TVs जो मैंने यहाँ पर लाइन अप किया गया है। यहाँ पे आप डिस्प्ले देख सकते हैं किस तरह से इसका जो डिस्प्ले है वो फोटोज़ में नजर आ रहा है। रिमोट कंट्रोल बहुत अच्छा है इसका, जहाँ पे बहुत सारे बटन्स आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। डेडिकेटेड नेटफ्लिक्स का और यूट्यूब का बटन जो है यहाँ पर आपको मिल जाता है। Now this is a panel. अब ये थोड़ा ब्लरी पैनल है, शार्प इमेज जो है वो थोड़ी यहाँ पर नज़र नहीं आ रही है। जब मूवमेंट होता है तो यहाँ पे भी थोड़ा सा ब्लरनेस जो है वो नज़र आता है। So this is the panel. It's a very basic TV. MarQ की ब्रांडिंग मिलती है, 32 इंच की टीवी है, uh, थोड़ा सा मोटा पैनल है, I guess इतना पतली एलईडी टीवी ये जो है नहीं है, बट इसके रिव्यूज़ बहुत अच्छे हैं, हर लोगों ने इसे फाइव फाइव पॉइंट्स दिया है।
Terrific purchase, really nice, decent purchase, excellent. तो यहाँ पर बहुत से लोगों ने अच्छे रिव्यूज़ जो है इस टीवी के बारे में दिए हैं। तो it's a good TV. अगर आपका बजट है बढ़िया सा साढ़े दस हज़ार तो मेरे हिसाब से ये टीवी सबसे बेस्ट परचेज आपका रह सकता है। बट अगर आप सोचते हैं कि मुझे पैनल और बढ़िया सा चाहिए, डिस्प्ले कलर्स और अच्छे जो है वो उभर कर आए, तो आइए बढ़ते हैं तीसरे टीवी की तरफ जो है कोडैक का 32 इंच का टीवी। कीमत थोड़ी सी ज़्यादा है, 1000 ज़्यादा देनी पड़ेगी, बट यहाँ पर इस टीवी का पैनल जो है वो थोड़ा सा और अच्छा और बेहतरीन जो है देखने मिल जाता है। ये भी सेम आपको मिलेगा, एच डी रेडी, 20 what का स्पीकर है, 60 हर्ट्स का इसका रिफ्रेश रेट है। और यहाँ पर बात करें इसके प्रोसेसर और इसके रैम की, तो इसमें आपको ए आर एम का कॉर्टेक्स ए सेवन मिल जाता है और one G B RAM and eight G B का स्टोरेज। तो ये थोड़ा सा और बेहतर यहाँ पर टीवी जो है देखने के लिए मिलता है। और यहाँ पर इसके डिस्प्ले की बात करें, मुझे इसका डिस्प्ले ज़्यादा अच्छा लगा है। लाइव गेमिंग भी खेल सकते हैं आप टीवीज़ पर, ये मैं आपको बता दूँ। आ, बस आपको पबजी इंस्टॉल करने के लिए मिल जाए, डायरेक्टली आप कीपैड या फिर आपका जो जॉयस्टिक है उसे अटैच करके आप गेम्स खेल सकते हैं। अब this is a TV, ये एक अच्छी टीवी है। यहाँ पर आ, इसका पैनल थोड़ा बेहतरीन जो है यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो कुछ इस तरह से ये जो है, इसकी रेटिंग भी बहुत अच्छी है, सब लोगों ने वंडरफुल और बेहतरीन 4 या 5 रेटिंग दी है, गुड चॉइस। यहाँ पे देख सकते हैं पैनल की क्वालिटी भी आपको जो है यहाँ पर अच्छी ही देखने के लिए मिल जाती है। Super, great product, great product. So it's a good TV. अगर आप सोच रहे थे एक बढ़िया सी टीवी लेने के लिए, आप ये टीवी भी परचेस कर सकते हैं। So this is a good TV. अब यहाँ पे अभी तक माक्यू की टीवी बेस्ट बजट में यहाँ पर नज़र आ रही है, जो बजट है साढ़े दस हज़ार का। नेक्स्ट टीवी की तरफ बढ़ते हैं, चौथी टीवी है ये Sansui की प्रो 32 इंच की टीवी है, साढ़े दस हज़ार की कीमत है। फिलहाल I guess sold out हो गई है वीडियो बनाते दौरान, मे बी शायद स्टॉक आ जाए। It's a good TV. यहाँ पर आपको uh, अच्छा खासा जो है वो प्रोसेसर और रैम मिल जाता है, क्वाड कोर प्रोसेसर है and one G B RAM and eight G B का स्टोरेज है। और इसके what and output की बात करें, सो यहाँ पर what and output देख लेते हैं। It's an half H D T V, twenty watt इसका भी है और 60 का रिफ्रेश रेट है। इनफैक्ट सारी टीवीज जिस रेंज में हम देख रहे हैं वहाँ पर बस प्राइसिंग का ऊपर नीचे है, बाकी स्पीकर के watts and everything is like same only. अब ये है एक बढ़िया सा इसका इंटरफेस बहुत बढ़िया सा आपको मिल जाता है, जहाँ पे आप अपने जो ऐप्स है, ओ टी टी एप्लीकेशन है, उसको आप एक्सेस कर सकते हैं। So it's also good TV. यहाँ पर भी इसका जो डिस्प्ले क्वालिटी है और बढ़िया सा और बेहतरीन सा और क्रिस्प सा देखने के लिए मिल जाता है। आप देख सकते हैं स्क्रीन वाकई में बहुत ही बढ़िया और बहुत ही अच्छी नज़र आ रही है। इनफैक्ट ये स्क्रीन मार्क्यू के, कोडैक के जो हमने अभी जो टीवीज़ देखे उनसे बढ़िया जो स्क्रीन है इसकी नज़र आ रही है। ये डायरेक्टली यूट्यूब प्ले आउट है, ये जो गाना है it's a video song और ये डायरेक्टली आप यूट्यूब पे प्ले कर सकते हैं। अब ये बहुत अच्छा है, सभी लोगों ने इसके रिव्यूज़ भी बहुत अच्छे दिए हैं। It's a good product. आप सारे रिव्यूज़ भी जो है वीडियो को पॉज करते हुए पढ़ सकते हैं और जान सकते हैं। सो, ये थी हमारी चौथी टीवी और last it's a good brand, M I brand four A pro. बढ़िया सी टीवी है, एलईडी पैनल बहुत ही अच्छा मिलता है। यहाँ पे 32 इंच की टीवी है। यहाँ पर बात करें इसके स्पेसिफिकेशन के, it's an half H D TV, 20 watt का स्पीकर है और 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। अब यहाँ पर बात करें इसके इंटरनल स्पेसिफिकेशन की, तो इसमें आपको आर्म लॉजिक का 64 बिट का क्वाड कोर प्रोसेसर मिल जाता है, वन जी बी का रैम एंड एट जी बी का इंटरनल स्टोरेज। यहाँ पर बात करें इसके क्वालिटी की, ये टीवी बहुत ही स्लिम एंड स्लीक जो है यहाँ पर देखने के लिए आपको मिल जाएगी। बहुत ही पतली है, जहाँ पे जितनी बाकी की टीवीज़ आपने देखी है वो सारी थोड़ी मोटी मोटी जो है वो आपको मिलेगी, बट ये बहुत ही स्लीक एंड स्लिम टीवी है, अच्छी खासी है और it's an good brand, M I का ब्रांड है। पैनल भी बहुत अच्छा आपको मिल जाता है, लेटेस्ट फर्मवेयर अपडेट्स भी आपको बहुत ही बढ़िया से इसके ऊपर देखने के लिए मिल जाएंगे, because बहुत ही जाना माना ब्रांड है जो बहुत टाइम से चला आ रहा है। जहाँ पे एम आई के फर्स्ट टीवी लॉन्च हुआ था, आज फोर ए प्रो तक ये पहुंच गया है। मतलब आप सोच सकते हैं कि कितने लोगों ने इस टीवी को बाय आउट किया है। अब क्वालिटी भी अच्छी है, बट बजट आपका अगर इतना बड़ा है पंद्रह हज़ार, तो मेरे हिसाब से आप ये टीवी पे ज़रूर जाइएगा, because after sale service is very good of this TV. But अगर आपके पास एक लिमिटेड बजट है, अच्छा पैनल भी चाहिए, सारी चीज़ें भी पूरी हो जानी चाहिए, तो आप मार्क्यू का जो ब्रांड है फ्लिपकार्ट का, वो आप खरीद सकते हैं, because ये टीवी भी बढ़िया है, बजट भी है सिर्फ साढ़े दस हज़ार रुपये। So this was guys some of basic and best TVs available, Android TVs जो मार्केट में अवेलेबल है। Uh, इन टीवी को परचेस करके इसके ऊपर आप सारे ओटीटी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं और कुछ हैक्स के जरिए आप लाइव चैनल्स को भी देख सकते हैं, जो टीवी चैनल्स है उन्हें भी आप देख सकते हैं। उसके लिए आप यूट्यूब पे सर्च कीजिएगा, आपको बहुत सारे वीडियोस देखने के लिए मिल जाएंगे। So this was the video, thank you so much video देखने के लिए। अच्छा लगा है तो भाई ज़रूर सब्सक्राइब मारिए Genron Tech चैनल को और बेल आइकन दबाइए ताकि ऐसे वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए करे। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, आपका दिन शुभ हो।